हेलो गाईज वेलकम बैक टू माई योटूब चैनल और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं रेडिमेट लहंगे में कैन कैसे लगाएं तो देखिए फैंड्स ये कैन कैन लगाने के बाद इसका लूप कितना प्यारा आ रहा था तो देखिए फैंड्स ये हमारे पास जो है रे अलग करेंगे उठाएंगे और इसके बाद ये इसका दूसरा इनर है और ये इसका सबसे लास्ट वाला इनर है जिस पे हमें कैन कैन लगानी है तो इस तरीके के जो ये लहंगे होते हैं इनमें कैन कैन लगाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है तो अब हम आपको बताते हैं क केंंस तरीके से केंगर लगाएंगे साइन तयार कर लिया जो हम अपने पिछली वीडियो में बता सूके हैं अप हमारे चैनल ire पर विजिट करकर जाके देख सब्सक्राइब गर्राप कर दोस्तों हमारे इसमें सब्सेंड है इधर की साइड यह जिप अटैच है यह जिप हमारी 7 इंच पर अटैच है तो हम यहां से आप इंच का मार्जन लेते हुए 7.5 इंच पर मार्क करेंगे और 7.5 इंच पर ऐसे हम गोलाई में मार्क करने के बाद एक निशान ड्रो कर लेंगे तो देखिए इस तरीके से हम इस निशान को मिला लेंगे और इस निशान को मिलाने के बाद यहां से हम इस निशान पर ही कैन कैन स्कर्ट को लगाएंगे यह हमारी कैन कैन स्कर्ट रडी हो चुकी है तो अब हम इसको नापते हैं यह हमारे कितने इंच की है यह हमारी 32 इंचिस की है अब हम अपने नीचे का एरिया नीचे का जो हमारा स्तर है उसको भी नाप लेंगे ताकि हमारे स्कट नीचे से लटके ना तो देखिए हम इसमें जो है अब उपर वाले इसमें हम इस तरीके से चुन्नटे डालते जाएंगे अगर आपको नहीं आती है तो यहां से भी आप देख सकते हैं वीडियो अच्छी लगे तो प्रीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन भी प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली लेटिस हुआ है और वो हम आपको अपनी पहले भी वीडियो में बता चुके हैं अगर आप खुल नहीं आता है तो आप हमारे चैनल पर विजट करकर और पहली वीडियो में जाकर देख सकते हैं तो देखे दोस्तों इसी तरीके से जो है हम इसमें बराबर बराबर दो-धो इंच की चुन्नते इस तरीके से डालते जाएंगे चुन्नतु का रुक्ष जो है हमें अपनी साइड रखना है और यह देखे हमारी स्कट बनकर रेड़ी हो चुकी है जो हमने निशान लगाया था अब हम उस निशान पर इसको cut कर लेंगे और इसको cut करने के बाद हम इसमें can can skirt को इसके अंदर डालेंगे और उस पर sly लगाएंगे तो देखिए यहाँ पर जो हमें half inch का margin छोड़ते हुए अपनी can can को अस्तर के उपर रखते हुए sly लगानी है क्योंकि अभी हमें इस अस्तर को अपनी skirt के अंदर भी sly लगाकर रोकना है तो इसलिए यहाँ पर हम half inch का margin लखेंगे और इस पर sly लगाते जाएंगे देखें इसी तरीके से जो है हमें इसे गोलाई में घुमाते हुए sly लगाते जाना है फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे इसी तरह की नई नई वीडियो और अगर आपको इसमें कुछ समझ में ना आया हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स म थो देर कि दोस्तों इसी को जो हूँ हम पूरे जितना भी हमारा ये अस्तर है इसपर हम इसको पूरे में कवर कर लेंगे और अगर आपको इस चोटी रहे जाए यह बड़ी रहे तो आप जो है इसको कट करके दिखा सकते हैं अब इसको जो है दोस्तो हम अपने अस्तर के साथ जो हमारी skirt का अंदर वाला अस्तर था उसके साथ जो हमने half inch margin छोड़ा था उसके साथ इसको हम रहके stitch कर लेंगे थैंक्स पोर वोचिंग